हेलो दोस्तो रंभा कीचन में आपका स्वागत हैं दोस्तो आज मैं बनाने जारी हूँ करवा चोथ अस्पेशल मीठी मठी और नमकीन मठी दोस्तो मैं एक ही आंटा से दोनों मठी बना के दिखाऊंगी इस वीडियो में दोस्तो जो भी हमारे चैनल पर नियू आ रहे हो जल्दी से सस्क्राइब कर लीजिए और साथ में बेलकन दवाईए ताकि जो भी मैं नियू वीडियो डालू आप लोग तक सबसे पहले पहुंच सकें दोस्तो अब चलते हैं हम मठी बनाने के लिए सबसे पहले मैं आटा लग आटा लगाने के लिए मैं सबसे पले एक पडात ले लिए हूँ इसमें मैं डालूँगे तीन कप मैदा आप चाहे तो कटोड़ी से सेट कर सकते हो जाहे आप मेजरिंग kleine cup से दोस्तो बनता है और साड़ो मैं डाला के आञवा क्यों इस तरह मिला लूँगी मैं इसमें पानी डालूँगी मैं एक कव पानी ले ली हूँ दिरे दिरे पानी डाल के मैं आटा गूंद लूँगी एक दम आपको soft आटा लगाना है रोटी से आटा थोड़ा सा टाइट डखना है क्योंकि हमको मठी बनाना इस आटा से आप थोड़ा थोड़ा पाणी याड़ करिए और आटा को इस तरह मिलाते रहिए अब मैं आटा गूथ ली हूँ, आप देख सकते हो वीडियो में कितना अच्छा अमारा आटा तेयार हो गया है आप इस तरह आटा गूथ लीजिए, आप देख सकते हो वीडियो में अब आटा को मैं धख एक पलेट से 15 मिनट रेश्ट पर रख देंगे 15-20 मिनिट आप रख सकते हो अब हमारा आटा 15-20 मिनिट हो चुका है आप देख सकते हो अब मैं एक बार फिर से सारे आटा को मिला लूँगे अब मैं लूँगे एक चेकला एक बेलन इस पर मैं मठी बेल के तियार कर लूँगे अब थोड़ा सा रिफांड ओयल लेली हूंए और हाथों में लगा लूँगे और आधे आटा लेली हूंए इसको मैं इस तरह मिलाते हुए लंबा फेला लूँगे इस तरह अब इस तरह लंबा फेला लीजिए आटा को और एक चाकु की मदद से मैं इसको इस तरह काट लोंगे पांचे हिस्से में मैं इसको गोले के लिए सेपरेट कर दूंगे आप देख सकते हो इस तरह आप गोल गोल लोई बना लीजिए छोटा बड़ा जैसे मर्जी आप बना सकते हो आप इस तरह सारे गोल गोल लोई बना लीजिए बाकी भी मैं इसी परुशे से सारे लोई बना लूंगे यह मेरा टोटल इतने आठे में बारव मठ्री तैयार हो जाएंगे अब मैं थोड़ा सा हाथों मेरी रिफाइन वेल लगा लूंगे और एक लोई ले लूंगे इस तरह और गोल कर लूंगे आप इस तरह गोल लोई बना लीजिए अब मैं आपको बेल के दिखाऊंगे मठ्री आप छोटा बड़ा जिस भी साइज में बनाना चाहरे हो आप बना सकते हो आप देख सकते हो मैं इतने पतली बेली हूँ ज्यादा न पतला न ज्यादा मोटा आप इसी तरह सारे पूरी बेल लीजिए और एक एस्पुन के मदद से इस तरह मैं पूरी में छेद कर दूंगे ताकि हमारा पूरी फुले नहीं और अच्छा से बन पाए आप देख सकते हो आप चाकू के मदद से भी इस तरह चेद कर सकते हो और मैं इसको पलेट में रख दूंगे आप इसी पूरी से दूसरा पूरी भी बना लूंगे अब मैं चलती हूं नेक्स प्रोसेस में गायस पे ये कराही रखूंगे और कराही में मैं रिफाइंड ओयल डाल दूंगे मट्री तरनने के लिए और मैं तेल को गरम कर लूंगे अब हमारा तेल गरम हो चुका है अब इसमें मैं एक-एक मठी डाल दूंगे आपको कराही में जितना आ सके उतना डाल सकते हूं मेरे में तीन आ गया मैं तीन डाल दी हूं और आज को मेडियम धीमी पर रखना है क्योंकि मठी को हमको धीमी आज पर पकाना है ताकि किरिप सी मठी बने और यह मठी तलने में हमको पांच से छे मिनट लग जाएंगे अब मैं मठी को एक साइड पलट दूंगे आप देख सकते हो इस तरह आप पलट दीजिए और दूसरे साइड भी पकने दीजिए आपको तेज अच पर मठी नहीं बनाना है नहीं तो मठी कesser सी नहीं बनेगा और जिसतरह मैं बता रही हून आप एक बार यह मठी बनाऊँगे तो मार्किर के मठी क्हाने भूल जाूँगे इतना अच्छा बनते हैं, इतना खास्ता बनता है, और बहुत टेस्टी बनते हैं इस मठी फिर से मैं दूसरे साट पुलट दूंगे, इसी तरह आपको उलट पुलट करके, दोनों तरफ हलका ब्राउन होने तक आपको पुसेक लेना है अब मैं अलट पुलट करके, दोनों साइड मठी को पका ली हो, आप देख सकते हो, हमारा मठी एकदम पक चुका है, ब्राउन कलर आ चुका है, आपको मैं दिखा रही हूं केमरे में, आप इस तरह मठी बना लीजे और निकाल लीजे, आप मैं तेल में से निकाल का आपको दि देखिए हमारा मठी कितना अच्छा बन गया है, अब मैं सेम परोश्य से दूसरा मठी भी डाल दूँगे, अब देखिए हम साड़े मठी तेयार कर लिए हैं, आप इस में से मैं थोड़ा आदे मठी मीठी बनाऊंगी, आदे नमकीन रखूंगी, मीठी मठी बनाने के लिए मैं सबसे पहले चास्नी बना लूँगे, मैं फड़ा इपेन रख्यूं इसमें फोर्थ कप मैं चिनी एड़ करी हूं और आदे कप पानी एड़ कर दूँगे, और साड़े को मिला लूँगे, और चास्नी को मैं पकने दूँगे, देख सकते हो आप हमारे चास्नी मोबाल आ रहे हैं, मैं इसको एक दो तार के चास्नी बनाना है, चिनी को मैं अच्छी तरह घुलने दूँगे, चास्नी को मैं मिलाती रहूंगे, इसी तरह आप चलाते हुगे चास्नी को पका लीजिए, हमारा चास्नी लगभग त्यार हो गया है, अब मैं आपको चेक करने के दिखारी हो, एक कटोरी में पानी लीजिए, इसमें दो बुंद चास्नी डाल दीजिए, और हमारा चास्नी जमने लगए नीचे पानी में तो हमारा चास्नी बन चुका है, आप देख सकते हो, नहीं तो आप एक पलेन कटोरी लीजिए, इसमें डाल दीजिए, यह दो बुंद उंगली से आप चेक कर सकते इस तरह, आप मैं गयस को बंद कर दूँगे और चास्नी को ठंडा कर लूँगे, हमारा चास्नी अब ठंडा हो चुका है, आप देख सकते हो, आप मैं चलती हूं, नेक्स प्रोसेस में, और मैं जो मठी रखी थी बना के और इसमें मैं पांच मठी को आपको दिखाती हूँ मैं चासनी में डूबो के आपको किस तरह निकालना है आप एक मठी लीजिए और इसमें चासनी में डाल दीजिए एक कर्ची के मदद से दोनों साइड इस तरह डूबो दीजिए चासनी मे ताकि हमारा मठी पे चासनी चड़ जाए और एक पलेट पे निकाल लीजिए अब मैं सेम परसे से दो तीन चार मठी को इसी तरह चासनी में डिबो दूँगे और निकाल दूँगे यहाँ पर मैं एक टीब बताना चाहती हो आपकी चासनी गाड़ी हो जाए तो आप दो चमसिस में पैनी आइड कर सकती हो इससे चासनी थोड़ा सा पतला हो जाएगा और मठी में आसानी से चर जाएगा इसी परसे से मैं सारे मठी को इसी तरह डूबो दूँगे देखिए दोस्तों हमारा मीठी मठी भी तेयार हो गए इस पे मैं थोड़ा सा पिस्ता से गार्निश कर लूँगे आप देख सकते हो मैं टोटल एक आडब मठी बना था इसमें से मैं पांच मीठी मठी बनाई हूँ और पांच नमकिन मठी बना ली हूँ आप दोनों ही मठी बना सकते हो इस तरह घर में यह बहुत टेस्टी लगते हैं दोस्तों अब हम पलेटिंग करके आपको दिखाएंगे यह देखिए दोस्तों हमारा मठी अब तेयार हो चुका है आप इस तरह मठी बनाए हमारे चैनल को लाइक करिए सस्क्राइब करिए दोस्तों में सायर कीजिए और साथ में कमेंड करके बताना कि हमारा मठी कैसे बना है और जो भी हमारे चैनल को सस्क्राइब ने की हो तो जल्दी से सस्क्राइब कर लिजिए और साथ में बेलकन भी दबाईए ताकि जो भी मैं यू वीडियो डालो आप लोग तक पहुंच सके धन्यवाद